हे गाइस, फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। माफ़ कीजिएगा, ये वीडियो थोड़ी लेट आ रही है, ठीक है। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने सीखा था कि कैसे आर्डिनो के पिन्स को as a digital output use करते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आर्डिनो के पिन्स को हम एज ए डिजिटल इनपुट कैसे यूज करते हैं, या दूसरे शब्दों में हम यह बोलें कि हम आर्डिनो की मदद से डिजिटल सिग्नल को कैसे रीड करते हैं। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले आर्डिनो के डिजिटल इनपुट लॉजिक को समझते हैं, ठीक है। यदि डिजिटल इनपुट सिग्नल की वैल्यू थ्री वोल्ट्स या उससे ज़्यादा अप टू फाइव वोल्ट्स तक है तो उसको Arduino Uno board as a high या एज ए वन रीड करेगा, ठीक है। वहीं उस सिग्नल की वैल्यू जीरो वोल्ट या उससे ज़्यादा अप टू 1.5 वोल्ट्स तक है तो आर्डिनो यूनो बोर्ड इस सिग्नल को एज ए जीरो या लो सिग्नल रीड करेगा। ओके, नाउ हमको एक डिजिटल सिग्नल रीड करना है तो उसके लिए एक डिजिटल सिग्नल भी होना चाहिए, ठीक है, जिसमें हमको जीरो और वन मिल सके, ठीक है। तो डिजिटल सिग्नल जनरेट करने के बहुत सारे मेथड्स हैं, ठीक है। अभी या तो कोई सिग्नल जनरेटर ले लीजिए या ऑसिलेटर ले लीजिए या ट्रिपल फाइव आई सी का यूज़ करके आप एक डिजिटल सिग्नल जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। बट हमको हाई फ्रिक्वेंसी की डिजिटल सिग्नल नहीं चाहिए, ठीक है। हम लोग एक नॉर्मल एक पुश बटन की हेल्प से एक डिजिटल सिग्नल जनरेट करेंगे, ठीक है, और उसको रीड करेंगे। आपके सामने एक सर्किट डायग्राम दिख रहा होगा जिसमें मैं एक पुश बटन को आर्डिनो के पिन्स के साथ कनेक्ट किया हूँ, ठीक है। आप कोई भी पिन यूज कर सकते हैं एज ए डिजिटल इनपुट, क्योंकि आर्डिनो के सभी पिन्स को हम as a G P I O configure कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही हम बटन को प्रेस करेंगे तो हमको आर्डिनो के पिन पर एक जीरो वोल्ट की सिग्नल मिलेगी, ठीक है। जैसे ही हम पुश बटन को रिलीज करेंगे तो हमारा डिजिटल इनपुट पिन ग्राउंड से डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि अब इस डिजिटल इनपुट पिन पर ना ही कोई लो सिग्नल कनेक्टेड है और ना ही कोई हाई सिग्नल कनेक्ट है, ठीक है। तो इस कंडीशन में ये पिन कोई भी नॉइस सिग्नल को डिटेक्ट कर सकती है, ठीक है। और अगर उस नॉइस सिग्नल का एम्पलीट्यूड थ्री वोल्ट से ज़्यादा होगा तो ये पिन उस नॉइस को एज ए वन रीड करेगी। सेम एम्पलीट्यूड अगर जीरो वोल्ट और 1.5 वोल्ट्स के बीच में है तो उसको हमारा controller as a zero read करेगा। तो यहाँ पर एरर आ जाएगा, मतलब कोई भी रैंडम वैल्यू है रीड कर लेगा, ठीक है। हम वन देंगे भी नहीं और हमारा माइक्रो कंट्रोलर वन रीड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको इनपुट सिग्नल को रीड करने में एरर आ जाएगा। सो, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, इस पिन को बाय डिफ़ॉल्ट हाई वोल्टेज से या लो वोल्टेज से अटैच कर देंगे, यानी कि कनेक्ट कर देंगे। सो that अगर हम इस पिन पर कोई भी इनपुट नहीं भी देंगे तो हमारा कंट्रोलर एक पर्टिकुलर वैल्यू को रीड करेगा, ठीक है। अगर लो से कनेक्ट है तो ज़ीरो रीड करेगा और हाई से कनेक्ट है तो वन रीड करेगा, मतलब कोई भी नॉइस सिग्नल ये डिटेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। और जब हम इस पिन को हाई वोल्टेज के साथ कनेक्ट करते हैं तो इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं पुल अप, मतलब कि फोर्सफुली हम इस पिन को वन बना रहे हैं, ठीक है। वहीं अगर हम इस पिन को लो वोल्टेज के साथ कनेक्ट करते हैं तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं पुल डाउन, ठीक है। मतलब कि हम इसको फोर्सफुली नीचे की तरफ खींच रहे हैं, इसकी वैल्यू को जीरो बना रहे हैं, ठीक है। बट हम इस पिन को हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज से डायरेक्टली कनेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम डायरेक्टली कनेक्ट करेंगे तो जब भी हम इस पुश बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज एक दूसरे से शॉर्ट हो जाएंगे और हमारी सर्किट डैमेज हो सकती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे कि एक रजिस्टर इस पिन और हाई वोल्टेज या लो वोल्टेज के बीच में कनेक्ट कर देंगे, सो that जब भी हम की को प्रेस करेंगे यानी पुश बटन को प्रेस करेंगे तो हमारा हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज एक दूसरे से शॉर्ट नहीं होगा, ठीक है, और हमारी सर्किट डैमेज नहीं होगी। जो रजिस्टर हाई वोल्टेज और पिन के बीच में कनेक्ट रहता है उससे हम पुलअप रजिस्टर बोलते हैं, और जो पिन और लो वोल्टेज के बीच में कनेक्ट होता है उसे हम पुल डाउन रजिस्टर बोलते हैं, ठीक है। और इनपुट पुलअप और पुल डाउन हम दो तरीके से दे सकते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल में क्या होता है कि हम प्रोग्रामिंग के माध्यम से ही इस पिन को एज ए पुलअप या पुल डाउन कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, और एक्सटर्नल में हमको अलग से इसको एक रजिस्टर के माध्यम से पुलअप और पुल डाउन वोल्टेज देना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी के लिए हम एक्सटर्नल पुलअप और पुल डाउन यूज़ नहीं करेंगे, हम इंटरनल पुलअप यूज करने जा रहे हैं। ना हमारा डिजिटल इनपुट सेटअप रेडी हो चुका है। हम इस पुश बटन के माध्यम से इस पिन को डिजिटल सिग्नल दे सकते हैं, जीरो या वन, ठीक है। बट दूसरी प्रॉब्लम ये है कि हम इसको वेरीफाई कैसे करें कि हाँ सच में जो हम सिग्नल दे रहे हैं वही सिग्नल हमारा कंट्रोलर रीड कर रहा है या नहीं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि एक और पिन को कॉन्फ़िगर करेंगे एज आउटपुट और उस पर हम एक एलईडी कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो जैसे हम बटन को प्रेस करेंगे तो हमारी वो एलईडी स्विच ऑन हो जाए, और जैसे हम बटन को रिलीज करेंगे तो हमारा एलईडी स्विच ऑफ हो जाए, ठीक है।
नाउ स्क्रीन पर आप आर्डिनो यूनो बोर्ड और पुश बटन के सर्किट को अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है, कि कैसे एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जैसे ही आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो लो वोल्टेज इस पिन को जा रही है, ठीक है। तो जब लो वोल्टेज इस पिन को जाएगी तो हमारा आर्डिनो यूनो बोर्ड इस पिन को ज़ीरो रीड करेगा, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे कि हम एक लॉजिक लिख देंगे कि जैसे ही हम इस पिन को रीड किए और इस पिन की वैल्यू ज़ीरो आ गई तो हम इस एलईडी को स्विच ऑन कर देंगे, ठीक है। और जैसे ही इस पिन पर वन मिलेगा हम एलईडी को ऑफ कर देंगे। वेरी सिंपल लॉजिक है। तो चलिए इसकी प्रोग्रामिंग करते हैं और देखते हैं क्या ये लॉजिक वर्क करता है या नहीं। आर्डिनो के किसी भी पिन को डिजिटली रीड करने के लिए हम डिजिटल रीड फंक्शन का यूज करते हैं, ठीक है। और इस फंक्शन में हमको एक पैरामीटर पास करना होता है, ठीक है, that is nothing but pin number, ठीक है। मतलब जिस पिन को हमको रीड करना है उसी पिन नंबर को हम इस फंक्शन में एज ए पैरामीटर पास कर देंगे, ठीक है। तो यह फंक्शन उस पिन की वैल्यू को रिटर्न करेगा। अगर उस पिन की वैल्यू जीरो है तो जीरो रिटर्न करेगा और वन है तो वन रिटर्न करेगा, ठीक है। सबसे पहले एलईडी और पुश बटन पिन को हम डिफाइन करेंगे। नाउ इन दोनों पिन का हम मोड सेट करेंगे। सो पुश बटन को हम इनपुट पुलअप मोड में यूज करेंगे और एलईडी को आउटपुट मोड में यूज करेंगे, ठीक है। If digital read value equal to 0, then turn on the LED, else keep LED in turn off mode. Compile this code. Now select your board, select your COM port. Finally, click the upload button.
Now you can see when I am pressing LED हमारी टर्न ऑन हो रही है और जैसे मैं की को रिलीज कर रहा हूँ एलईडी स्विच ऑफ हो जा रही है। ओके, मैं आर्डिनो के जीपीआईओ पेरिफेरल को पूरा कवर कर दिया हूँ, बट अगर फिर भी आपको लगता है कि नहीं कोई टॉपिक छूट गई है तो आप उस टॉपिक को कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, सो that मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, बाकी अगर आपको जीपीआईओ पेरिफेरल से रिलेटेड कोई भी क्वेरी या एडवाइस है तो हमारा कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा खुला है, वहाँ पर जाकर आप अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट वीडियो में हम जीपीआईओ से रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स कवर करेंगे और आपको कुछ असाइनमेंट भी देंगे। ठीक है, तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बस इतना ही करना है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।